Chhattisgarh में आज थम जाएगा प्रचार का शोर। पहले चरण के प्रचार के आखिरी दिन आज दिग्गज झोंकेंगे ताकत। Rahul Gandhi जगदलपुर में भरेंगे हुंकार, योगी और अमित शाह भी रायपुर में करेंगे सभाएं। Chhattisgarh के लिए आज बीजेपी जारी कर सकती है अपना संकल्प पत्र। कांग्रेस ने कल जारी किया था मैनिफेस्टो। सूबे में शराबबंदी समेत कई वादों की लगाई है झड़ी। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़, सेना ने 2 आतंकियों को किया ढेर, सर्च ऑपरेशन जारी। सीबीआई घूसकांड में सीवीसी के सवालों पर बोले Rakesh Asthana, जिस वक्त रिश्वत लेने की बात हुई उस वक्त मैं लंदन में था। कर्नाटक में आज मनाई जाएगी टीपू सुल्तान की जयंती। समारोह में सीएम कुमार स्वामी की जगह जेडीएस के मंत्री वेंकट राव होंगे शामिल। बीजेपी के विरोध के चलते कई जिलों में धारा 144 लागू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज करेंगे केएमपी एक्सप्रेसवे का उद्घाटन। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए टोल प्लाजा का भी करेंगे शुभारंभ। 12 साल पहले हुआ था काम। मुजफ्फरनगर के बाद अब आगरा का नाम बदलने की उठी मांग। बीजेपी एमएलए जगन प्रसाद गर्ग का बयान, आगरा का नाम अग्रवाल कर देना चाहिए। tej pratap यादव अपने तलाक लेने के फैसले पर अडिग, कहा जब तक तलाक पर मेरे निर्णय से सभी सहमत नहीं होंगे तब तक घर नहीं लौटूंगा। दिल्ली में हवा की गुणवत्ता आज भी खराब, एयर क्वालिटी इंडेक्स 407 किया गया दर्ज। शादी के लिए रणबीर और दीपिका इटली रवाना, 14 और 15 नवंबर को शादी के बंधन में बंधेंगे दोनों। श्रीलंका में राष्ट्रपति मैत्रीपाला सिरिसेना ने भंग की संसद, बहुमत का आंकड़ा नहीं जुटा सके पूर्व राष्ट्रपति और नवनियुक्त प्रधानमंत्री महिंदा राजपक्षे। संसद में बहुमत के लिए चाहिए 113 वोट, 5 जनवरी को होंगे चुनाव। सोमालिया की राजधानी मोगादिशु में एक होटल के परिसर में 2 कार बम धमाके, 22 लोगों की गई जान, अल-शबाब ने ली हमले की जिम्मेदारी। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उनके चीनी समकक्ष शी जिनपिंग के बीच होगी मुलाकात। G20 शिखर सम्मेलन के दौरान अर्जेंटीना में नवंबर के अंत में मिलेंगे दोनों। फिलीपींस की पूर्व प्रथम महिला इमेल्डा मार्कोस को मिली 11 साल कारावास की सजा। 1975 से 1986 तक मनीला में गवर्नर के पद पर रहने के दौरान लगे थे भ्रष्टाचार के आरोप। गूगल ने उत्पीड़न मामलों का सही से निपटारा न कर पाने पर मांगी माफी, कंपनी को सुरक्षित कार्यस्थल बनाने के लिए बदलाव लाने का किया वादा। जनता पर फिर पड़ी महंगाई की मार, 2 रुपए बढ़ी रसोई गैस की कीमत। अब सब्सिडी वाले Cylinder के लिए जनता को चुकाने होंगे ज्यादा रुपए। आज भी कम हुए तेल के दाम, दिल्ली में Petrol 17 पैसे और डीजल 16 पैसे हुआ सस्ता। वित्त वर्ष 2019 की दूसरी तिमाही में टाइटन का बढ़ा मुनाफा 2.9% बढ़कर 314 करोड़ 40 लाख रुपए हुआ। वित्त वर्ष 2018 की दूसरी तिमाही में 305 करोड़ 60 लाख रुपए था।
अमेरिका को पीछे छोड़ स्मार्टफोन का दूसरा बड़ा बाजार बना भारत। जुलाई और सितंबर में 4.04 करोड़ फोन बिके। चीन के बाद दूसरे नंबर पर भारत। और अशोक कुमार बने प्रतिस्पर्धा आयोग के नए अध्यक्ष। 1981 बैच के तमिलनाडु कैडर के आईएएस अधिकारी हैं अशोक कुमार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए YouTube पर टाइप करें DB live, subscribe button को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार।